पुराने पैंट हो या पुराने जीन्स हो, ये सभी के घर में रहता है। कहीं ना कहीं से थोड़ा सा फट जाता है, नीचे से कभी मोहरी के पास से फट जाता है और कभी बच्चे का रहता है ना खेलने में कहीं से खोच लग जाता है तो फट जाता है। उसी का यूज़ करके आज मैं 6 आइडिया आपके साथ शेयर करूंगी और सभी एक से बढ़कर एक है और सभी को बनाना बहुत ही आसान है। तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक, चैनल पे पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Hello friend, Sudha family blog में स्वागत है आपका। तो सबसे पहला है ये पुराने पैंट का यूज़ कर रहे हैं, तो उसके लिए
21 इंच पे निशान लगा के और बराबर में कट कर लेंगे। तो बस वन कट करना है और बहुत ज़्यादा इसमें सिलाई भी नहीं करना है। बहुत बढ़िया और बहुत कम समय में बन के तैयार हो जाता है round pillow with cover. तो अभी 21 इंच पे निशान लगा के कट कर लिए और सेम इसी साइज़ का अंदर के लिए पिलो के लिए कपड़ा कट करेंगे। तो उसके लिए मैं पुराना सलवार ली हूँ, तो उसमें से सेम इसी साइज़ से कपड़ा कट कर लेंगे। और ये जो पैंट वाला कट किए हैं ये उसके ऊपर से कवर लगाने के लिए है। और ये कट कर लिए तो एक साइड से इसकी तो मतलब बंद है, एक साइड से जो खुला है उसमें सिलाई चला लेंगे। तो अभी उसको सिल लिए हैं। अब इसका पीछे वाले साइड की सिलाई करेंगे। तो देखिए सुई से इस तरह से रनिंग स्टिच कर लेंगे। तो आधी इंच छोड़ के नीचे से मैं सिलाई कर रही हूँ। और पूरा करने के बाद एक जगह इस तरह से धागे को खींच के इकट्ठा करके और फिर इसमें अच्छे से नोट लगा लें ताकि ये खुले ना और अच्छे से मजबूती से सिल जाए। अब इसको कट कर लेंगे और इसको करेंगे सीधा। और इसका जो ये अभी दिख रहा है तो थोड़ा सा सिलाई जैसे बाहर की तरफ अगर दिख रहा होगा तो इसको इस तरह से अंदर की तरफ कर देंगे। वैसे भी ये सिलाई पे 100 बटन लगाएंगे तो वो दिखेगा नहीं। अब इस पे 100 बटन लगाने के लिए जैसे कि मैं कई वीडियो में बता चुकी हूँ, ये मिठाई का डब्बा है तो इसी में से गोल सिक्के के साइज़ का कट कर लेंगे और उसके बाद ऊपर इस तरह से सॉफ्ट रहने के लिए ऊपर एक छोटा सा टुकड़ा कपड़े का लगा के और फिर ये बड़ा टुकड़ा लेके और इस तरह से बटन तैयार कर लेंगे। तो अभी देखिए चारों तरफ से इस तरह से राउंड करके फिर इसी तरह से अभी इसको इसमें नोट लगा लेंगे। तो ये बहुत ही आसान है और इस तरह से आप बटन बना लीजिए ना तो देखने में भी अच्छे लगते हैं और सिक्के की भी ज़रूरत नहीं है और बहुत जल्दी बन भी जाता है। तो अभी देखिए ये बन गया है और इसका एक्स्ट्रा वाला कट कर लेंगे कपड़ा। अब इसको जहाँ पूरा जोड़ है वहीं पे रख के चारों तरफ से अच्छे से कपड़ा और बटन का पकड़ के दोनों को अच्छे से इसमें सिलाई कर लेंगे। तो अभी ये लग गया है, तो कवर बन के तैयार हो गया है। अब इसको उल्टा साइड में करके धागे को कट कर लेंगे।
अब इसमें डोरी लगाने के लिए पैंट के कपड़े में से ही 1 इंच का कपड़ा लंबा कट कर लिए हैं। तो 25 इंच मतलब इसकी लंबाई जो डोरी की है 25 इंच है, 25 इंच का कट करके सिल के रख लिए हैं। अब इसमें जो सिलाई चलाए थे अंदर पिलो के लिए, तो उसमें भी इसी तरह से जैसे उसमें पिलो कवर में आपको दिखाए तो सेम उसी तरह से इसमें कर लेंगे। तो एक तरफ का भी हो गया, अब इसको सीधा कर लेंगे। तो एक तरफ की तो इस तरह से सिलाई सब अंदर हो गई और दूसरे वाले में ऊपर अगर दिखेगा भी ना तो ये रहेगा कि इसमें ऊपर से एक कवर लगा देंगे तो वो दिखेगा नहीं। और मैं इसमें ये कतरन यूज़ कर रही हूँ। आपके पास अगर कॉटन हो या पुराने कपड़े का कतरन हो तो वो आप जो भी आपके पास हो आप उसको यूज़ करिए। तो इसमें अच्छे से फिल कर लिए हैं। अब उसके बाद दूसरे साइड का भी उसी तरह से जैसे अभी दो जगह आपको करके दिखाए वैसे ही। तो अभी देखिए इधर का भी पूरा राउंड में कर लिए। अब इसको अच्छे से पकड़ के और फिर धागे को कई राउंड घुमा के फिर इसमें भी नोट लगा लेंगे। तो इस तरह से करने के बाद पिलो बन के तैयार हो गया है। और कवर तो इसका मैंने पहले ही बना लिया है। तो बस अब उसमें उसको लगा लेंगे। तो उसके लिए पहले डोरी लगा लेंगे। और डोरी लगाने के लिए देखिए पैंट में अलग से उसका बनाना भी नहीं पड़ा जो उसकी मोरी में था। तो इस तरह से रहता है पैंट में, उसी में डोरी लगा लेंगे, इसीलिए उसको कट नहीं करे थे। अब इसको कवर को पहना देंगे और जब गंदा भी हो जाएगा ना तो ऊपर से कवर हटा के धुल लेंगे। तो बहुत ही आसान भी है बनाना और बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हो जाता है, वो भी पुराने पैंट से। तो देखिए कवर लगा लिए, पूरा फिट है साइज का। थोड़ा सा कवर लूज रहना भी चाहिए जिससे निकालने में और पहनाने में सही रहे। इस तरह से इसको डोरी को करके अंदर की तरफ कर देंगे। तो राउंड पिलो बन के तैयार है विद कवर, और वॉशेबल भी है। जब भी आप चाहें तो इसका कवर हटा के धुल लें। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा।
सेकेंड आइडिया भी पुराने पैंट को लेके है।
सबसे पहले देखिए जहाँ से दोनों पैंट के जोड़ रहता है वहाँ से दोनों का नीचे वाला कट कर लेंगे। तो इस तरह से दोनों का कट कर लिए हैं। तो बस इसी का यूज़ करने वाली हूँ, और वो भी बिना सिलाई मशीन के। बहुत लोगों का रहता है ना कि आलस हो जाता है मशीन चलाने के लिए, या बहुत लोगों का रहता है कि मशीन नहीं है, तो उनके लिए भी ये आइडिया बहुत ही उपयोगी है और बहुत आसान है इसे बनाना। तो अभी देखिए इस तरह से करके और दोनों कपड़ों को
सुई धागा से ही बस सिंपल सी रनिंग स्टिच करके जोड़ लेंगे। और इस तरह से दोनों टुकड़ों को जोड़ लिए हैं। अब ये दोनों टुकड़ों को जोड़ने के बाद जहाँ से जोड़ किए हैं वहीं से दोनों साइड में 12-12 इंच का नाप ले लेंगे। मतलब पूरा हमें इसकी जो चौड़ाई है वो 24 इंच चाहिए। अभी देखिए अलग कर लिए और उसके बाद इसका अभी आपको नाप बता देते हैं कि इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है। तो 27.5 इंच लंबाई है इसकी और चौड़ाई 24 इंच है। और सेम इससे आधी आधी इंच का छोटा एक प्लास्टिक की बोरी ले लिए हैं, चारों तरफ से आधी आधी इंच छोटा है। अगर आपके पास ट्रांसपेरेंट सीट है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से आधी इंच जो एक्स्ट्रा छोड़े हैं उसी को इस तरह से करके मोड़ के और इस पर सिलाई चला लेंगे। तो चारों तरफ से जो मोड़े हैं, कहीं पे कपड़ा तिरछा था तो कहीं पे आधी इंच से अधिक आया है, कहीं कम है। तो इसी तरह से चारों तरफ सिलाई चला लेंगे इसमें। तो ये एक टुकड़ा तैयार हो गया। अब इसके चौड़ाई साइड से इसकी नाप लेंगे। ऊपर का चौड़ाई साइड में 6.5 इंच रहेगा। तो देखिए ऊपर में जो चौड़ाई साइड है 24 इंच है, उधर पे 6.5 इंच लिए हैं और जो लंबाई साइड है उसमें 7.5 इंच पे नाप लगाएंगे। तो यही नाप सेम दोनों साइड में लगाएंगे। तो देखिए अभी कॉर्नर को इस तरह से दोनों को मिला देंगे। और बिना मिलाए भी बस हमें जो नाप लगाए हैं उसी पे फोल्ड करना है। तो इस तरह से फोल्ड करना है इसको। और अभी के लिए बस इसको पिन से अभी सेट कर लेंगे। और इसी तरह से दूसरे साइड में भी इस तरह से निशान लगा के और फिर इसको भी इसी तरह से फोल्ड कर लेंगे। और फोल्ड करके इसको भी पिन से बस अभी सेट कर देंगे। और उसके बाद जिस तरह से मैं चौक से निशान लगा रही हूँ सिर्फ उसी पे सिलाई चलाना है हमें। तो ये ऊपर साइड में 1 इंच छोड़ के, तो 1 इंच पे सिलाई नहीं चलाना है, बनाए हैं जिस पे चौक का निशान सिर्फ उसी पे सिलाई चलाना है। तो इसी तरह से बस इस पे सिलाई कर लेंगे और साइड साइड से छोड़ेंगे ताकि उसमें डोरी को ऐड करना है। तो बस इसमें इतना ही सिलाई था और बनाना भी बहुत आसान है और बहुत यूज़फुल है। तो अभी देखिए इस पे सिलाई चला लिए और चलाने के बाद डोरी के लिए दोनों साइड्स में इसमें जगह है। और इसमें यूज़ करने के लिए मैं डोरी जो लोअर में मिलता रहता है ना, बच्चों के लोअर में या बड़े के लोअर में रहता है, वही यूज़ कर रही हूँ। तो 2 डोरी का यूज़ कर रही हूँ इस तरह से।
तो ये 1 इंच के है ना, तो आराम से डोरी भी इसमें चली जाएगी। तो इसी तरह से दूसरे साइड में भी कर लेंगे। तो ये मेरा apron बन के तैयार हो गया। और ठंडी में तो ऐसे भी रहता है ना, थोड़ा सा भी कपड़ा गीला हो जाता है तो सूखता नहीं है और ठंडी भी लगती है। तो उसके लिए ये प्लास्टिक की जो सीट लगाए हैं तो इससे वाटरप्रूफ भी है। और अभी आपको पहन के दिखा रहे हैं। तो इसका ऊपर का जो गले का साइड है, आप चाहें तो जितना छोटा बड़ा करना चाहते हैं इस तरह से आप कर सकते हैं। और इस तरह से देखिए अभी पीछे साइड से बांध लीजिए। और उसके बाद ज़्यादातर मतलब बर्तन धोने में ही रहता है, बाकी और काम में रहता है ना कि थोड़ा बहुत बस गंदगी लगने का रहता है, लेकिन गीला होने का बर्तन धो तो हो जाता है। तो आगे साइड में तो देखिए, और साइज भी इसकी इतनी है ना कि मतलब पतले मोटे सबके लिए ये फिट आएगा। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट आइडिया के लिए मैं पुराने ट्राउज़र का यूज़ करी हूँ। आप चाहें तो पुराने जीन्स से भी ये बना सकते हैं और बहुत ही आसान है और बिग साइज का बैग बन के तैयार होगा। और ये देखिए पैंट में ये ट्राउज़र है और इसका कपड़ा ना काफ़ी मोटा है, तो इसमें लाइनिंग या राइस बैग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इस पैंट से बनाएंगे। और अगर आपके पास जीन्स हो ना तो आप उससे भी बना सकते हैं। सिंगल रहेगा तो सिलाई चलाने में भी दिक्कत नहीं होगा। सबसे पहले तो नीचे से अगर थोड़ा सा मुड़ा हो ना आपके में तो कट कर लीजिए। मैं इसका नीचे का सिलाई खोल रही हूँ क्योंकि एक एक्स्ट्रा ये बड़ा था तो मैं सिलाई चलाई हूँ इस पर। तो एक सिलाई खोल लूँगी जिससे थोड़ा सा लंबाई और अधिक मिल जाएगा। और सिलाई खोलने के बाद देखिए नीचे से फट गया था तो उसको मैं कट करके निकाल ले रही हूँ। अब देखिए अब दोनों साइड का कट कर लिए हैं। तो अब दोनों में से लंबाई लेंगे, 20 इंच की लंबाई लेंगे। तो देखिए इस तरह से लंबाई में, तो अभी इसका नाप कर लिए हैं तो कट कर लिए। और सेम इसी तरह से दूसरे वाले साइड का भी, तो दोनों कट हो गया है। अब इसका एक साइड से कि दो साइड से सिलाई रहती है ना, तो कोई भी एक साइड से खोल लीजिए। और उसके बाद देखिए थोड़ा थोड़ा जैसे कपड़ा तिरछा है तो उसको कट करके बराबर कर लेंगे। अब ये एक सीधा और एक ऊपर की तरफ उल्टा रख के और इसको सिलाई करके मतलब एक टुकड़ा इसको बना लेंगे। सिर्फ 3 टुकड़ा चाहिए। तो ये एक टुकड़ा हमारे पास बड़ा साइज का हो गया है। तो अभी देखिए ये सीधा सिलाई चला लिए हैं, उसके बाद टॉप स्टिच भी लगा लिए हैं इसमें। तो अब हमारे पास ये जो बड़ा टुकड़ा है इसका नाप देख लीजिए, 40 इंच इसकी लंबाई है और चौड़ाई 20 इंच है। तो ये एक टुकड़ा हो गया है। अब इसी पैंट में से देखिए मैं पीछे साइड से निकाल रही हूँ, 10 बाई 10 का मुझे 2 टुकड़ा चाहिए और कट कर लेंगे।
दो टुकड़ा हमारे पास हो गया है 10 बाई 10 का। तो अब सिर्फ इसी 3 टुकड़े से हम बनाएंगे और जिस तरीके से मैं बता रही हूँ ना, आप इस तरीके से बनाइएगा, बहुत ही आसान है बनाना। अब देखिए एक टुकड़े को लंबाई के साइड में इस तरह से रखेंगे और चौक से निशान लगाएंगे जहाँ तक ये है, और उसके बाद वहाँ पे अभी नहीं इसको रखना है, उसके बाद उसके आगे इसको रखेंगे और आधी आधी इंच दोनों तरफ से छोड़ के इस तरह से इसमें मतलब सिलाई चलाएंगे, एक वाला छोड़ के और दूसरे साइड पे। तो इसी तरह से जिस तरह से स्क्रीन पे आपको दिख रहा है सेम इसी तरह से आप करें। अब देखिए सेम दूसरे टुकड़े को भी एक बार पहले उसको रख के नाप लगाएंगे और चौक से निशान लगा के और फिर इसके आगे इसको टुकड़े को रख के आधी आधी इंच दोनों तरफ से छोड़ के, आधी आधी इंच सिलाई इसलिए नहीं लगा रहे ताकि जब ये जोड़े ना, कॉर्नर इसका जोड़े तो आधी इंच से पकड़ के सिलने में आसानी रहे। ये दोनों देखिए जुड़ गया। अब इसका देखिए इसको इस तरह से उठाएंगे और ये कॉर्नर इस तरह से पकड़ के और इस पे सिलाई चलाएंगे। सेम उसी तरह से दूसरे साइड में भी। तभी दोनों तरफ की सिलाई चलने के बाद देखिए ये इस तरह से हो गया है। अब ये जो ऊपर से ये जो पूरा दिख रहा है ना, इसमें हमको जिप अटैच करना है। तो देखिए अभी इस तरह से इसको फैला लिए हैं। अब इसमें इस तरह से पूरा यहाँ से यहाँ तक लगाना है। तो इसके साइज से थोड़ा सा बड़ा मैं जिप कट कर ली हूँ और देखिए इस तरह से करके आपको दिखा रही हूँ कि थोड़ा थोड़ा दोनों साइड से एक्स्ट्रा रहे। अब इसको ये देखिए सीधा साइड है तो सीधा साइड नहीं उल्टा साइड में करके और इस तरह से पहले पिन से इसको सेट कर लेंगे ताकि सिलाई चलाने में इधर उधर ना हो। तो अभी देखिए दोनों साइड में इसको लगा लिए हैं। अब इस पर सीधी सिलाई चलाएंगे, पिन को निकालते हुए जाएंगे और सिलाई। तो ये जिप अटैच करने का बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही आसानी से इस तरह से हो जाता है। तो देखिए अभी एक बार सिंपल सिलाई चला दिए, अब इसके ऊपर से टॉप स्टिच चला लेंगे। तो ये हो गया। अब इसका देखिए दूसरे साइड में इसको अटैच करने के लिए पहले जिधर से जिप लगाए हैं ना उससे इस तरह से मोड़ के और इस पे बीच में देखिए अभी निशान लगाएंगे, सेंटर पॉइंट बना लेंगे। तो अभी देखिए इसका सेंटर पॉइंट हो गया है और इसका भी अब सेंटर पॉइंट बनाएंगे। तो अभी इसको इस तरह से करके तो इसके भी सेंटर पॉइंट पे इस तरह से निशान लगा लिए हैं। अब ये इसका सेंटर पॉइंट और जहाँ जिप लगाए हैं उसका सेंटर पॉइंट आपस में मिला के पहले पिन लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से करने के बाद पहले सेंटर पॉइंट से सेंटर पॉइंट को मिला के पिन लगा लिए हैं। वही सेंटर पॉइंट के इधर साइड में भी अच्छे से पिन लगा के सेट कर लेंगे और सेम दूसरे साइड में भी पिन लगा के सेट कर लेंगे। अब दोनों साइड में पिन को लगा लिए हैं। अब इसको खोल लेंगे ताकि इसमें सिलाई चलाने में आसानी हो जाए। इस तरह से अभी सिलाई चलाने में दिक्कत होगी। अब इधर से इस तरह से इसको खोल लेंगे।
और खोलने के बाद फिर इस पर सिलाई चलाएंगे। तो पिन को निकालते हुए और बहुत ही आसानी से, अगर आप पहले से पिन से करे रहे ना तो आसानी से लग जाता है सिलाई। तो देखिए अभी एक एक पिन को निकालते जाएंगे, कॉर्नर पे गोल घुमा के सिलाई करेंगे और इस पे भी टॉप स्टिच चला लेंगे। तो ये हो गया है। अब इसमें रनर अटैच करेंगे। तो रनर अटैच करने के लिए जिस तरह से सेंटर पॉइंट इसका बनाए थे तो दोनों सेंटर पॉइंट को इस तरह से आपस में पकड़ेंगे और इस पर पहले पिन लगा लेंगे। तो दोनों तरफ से पिन लगाने के बाद अब इसमें दो रनर अटैच करेंगे दोनों तरफ से। तो दोनों रनर को बीच में कर लिए हैं। तो ये हो गया। अब देखिए बस एक साइड की सिलाई इसमें रह गई है, बाकी पूरी तरफ सिलाई इसकी हो गई है। तो उसके लिए बस आधा खोल लेंगे और खोल के फिर इसको उल्टा कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से उल्टा कर लिए हैं। उल्टा करने के बाद देखिए इस तरह से बस कॉर्नर को एक सीधी सिलाई बस इसमें बच गई है। तो इस तरह से कॉर्नर से करके इस तरह से एक इधर सिलाई चलाएंगे और सेम इसी तरह से दूसरे साइड में भी। अब इसको सीधा करके आपको दिखाते हैं। आप चाहें तो इसको स्टोरेज बैग के लिए सिर्फ इसी तरह से यूज़ कर सकते हैं बिना हैंडल लगाए। मैं इसमें हैंडल लगाऊंगी क्योंकि ये बड़े साइज़ का है, तो इसको कहीं भी उठा के रखने करने के लिए हैंडल रहेगा तो आसानी रहेगी। तो अभी देखिए एक ऊपर की तरफ इसमें यहाँ लगाएंगे। इसके लिए मैं दो पीस ये रेडीमेड स्ट्रिप ले ली हूँ। आप चाहें तो पैंट में से ही बना ले, जिसकी 15 इंच की 14 इंच की लंबाई है। तो अब देखिए सेंटर पॉइंट से 2.5-2.5 इंच इधर उधर करके निशान लगा लिए हैं और इसी पे पिन से इसको सेट कर लेंगे। तो जिस तरह से मैं देखिए एक साइड छोड़ के और नीचे की तरफ, जब आप ये बनाएंगे ना तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि किधर की तरफ हैंडल लगाना है। अब पूरा बन गया है। बनने के बाद देखिए कपड़ा रखने पे इस तरह से देखने में ये लग रहा है और बहुत ही सुंदर, बहुत सारे कपड़े एक साथ इसमें आ रहे हैं। अभी मैं कपड़े निकाल के आपको दिखाऊंगी कितने सारे कपड़े इसमें एक साथ आ गए हैं। देखिए इस तरह से कैरी करने के लिए भी बढ़िया है। अब इसका नाप देख लीजिए। इसकी लंबाई बनने के बाद 19 इंच है और चौड़ाई 10 इंच है और ऊंचाई भी इसकी 10 इंच है। तो काफ़ी बड़े साइज़ का बन के तैयार हुआ है।
अब देखिए इसमें आपको दिखा रही हूँ उलन कपड़े मैं इसमें रखी हूँ, चाहे तो आप ब्लैंकेट रखें, जो भी आप रखना चाहते हैं। मैं इसमें उलन कपड़े रख के आपको दिखा रही हूँ कि कितने सारे कपड़े, जैकेट इसमें कितने सारे जैकेट एक साथ रखे हैं, दो साइड में रखे हैं। चाहे तो आप इसमें पैंट सीधा मतलब डबल लेयर केवल फोल्ड करके भी आप रख सकते हैं, ट्राउजर, जो भी आप जिस तरह से रखना चाहते हो। तो देखिए दोनों साइड में कितने कितने कपड़े एक साथ रखे हैं और नीचे कार्डबोर्ड लगा दिए हैं ताकि इसके बेस मजबूत रहे। आपको ये कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा।
नेक्स्ट आइडिया के लिए ये पुराने जीन्स का यूज़ करूँगी और ये जीन्स बच्चे का है तो फट गया है, इसमें खोंच लग गया है।
तो सबसे पहले
तो जहाँ से जोड़ है ना वहीं से फटा है, तो वहाँ से दोनों साइड का कट करके निकाल लेंगे।
और उसके बाद इसमें नीचे वाले साइड का पहले यूज़ करूँगी और ऊपर वाला साइड का भी मैं यूज़ करूँगी। तो अभी देखिए कट कर लिए हैं और नीचे का ये जो मोटा सिलाई रहता है ना इसको भी कट कर लेंगे और इसको भी फेंकेंगे नहीं, इसका भी यूज़ करेंगे। तो अभी देखिए एक साइड से हमें नाप लेना है, 11 बाई 6 इंच का लेना है। तो अभी देखिए जो भी एक्स्ट्रा है तो अभी उसको कट कर लेंगे और सेम इसी तरह का एक टुकड़ा और कट करेंगे। अब इस वाले पैंट के जो दूसरे साइड का है ना उसमें 6 इंच की चौड़ाई नहीं है, तो इसलिए मैं उसमें से कट नहीं कर रही हूँ, फिर दूसरे वाला जो पैर का है उसमें से कट कर रही हूँ। वो 2 पीस चाहिए जिसकी लंबाई है 10 इंच और चौड़ाई है 4.5 इंच, तो इसका उससे थोड़ा सा छोटा चाहिए दोनों तरफ से। और अभी देखिए जो नीचे से कट किए थे मोटा वाला, तो जहाँ से उसकी सिलाई है ना वहीं से बस रख के एक्स्ट्रा वाला कट कर लेंगे और इसी का हैंडल के लिए बनाएंगे। इस पर सिलाई है ही तो बस इस तरह से लगा लेंगे इसमें, जब सिलाई पूरी हो जाएगी तो। अभी देखिए जो 4.5 इंच का है, 10 बाई 4.5 इंच का दो टुकड़ा है ना, उसमें ऊपर से एक साइड से इस तरह से अंदर की तरफ मोड़ लेंगे आधी इंच। तो सेम इसी तरह से दूसरा वाला भी जो है उसमें भी आधी इंच पे इसी तरह से एक साइड से बस सिल लिए हैं। तो दोनों साइड से सिलने के बाद अब जो ये 11 बाई 10 का है इसमें पहले एक को जोड़ेंगे। तो इस तरह से देखिए दोनों तरफ से मतलब ऐसे रखना है ना कि दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा कपड़ा बचे जो 6 इंच वाला है। अब इसमें मैं 3 पॉकेट बना रही हूँ, तो 10 इंच का है तो 3.25 3.25 के लगभग में आया है। और पूरे में सिलाई चलाने के बाद ये जो 2 पॉकेट बनाए हैं, मतलब 2 सिलाई जो बीच में दिख रही है, ये दोनों पे भी सिलाई चलाएंगे। तो अभी देखिए एक में सिलाई कर लिए हैं, अब दूसरा वाला इसी तरह से इधर लगाएंगे और इसमें पॉकेट उससे ज़्यादा बनाएंगे। तो ये जो 10 इंच का है तो 2-2 इंच पे इसे में निशान लगाएंगे। तो पहले पूरे में सिलाई चला के और सारे पॉकेट पे भी सिलाई, सीधी सिलाई उस पे भी चला लेंगे। तो कपड़े को बराबर करते हुए चौक से मिलाते हुए अभी देखिए पूरा मैं इसमें सिलाई चला लिए हैं। तो इसमें छोटे छोटे पॉकेट तैयार हुए हैं और दूसरे वाले में थोड़े बड़े बड़े पॉकेट हैं। अब ये जिप इसमें अटैच करेंगे। तो चाहे तो आप जिप में पहले से रनर लगा के और फिर साथ में अटैच कर लें। मैं आसान रहता है अलग अलग लगा के सिलो तो। सेम इसी तरह से दूसरे वाले में भी लगा लिए हैं। अब इसमें रनर ऐड करेंगे। तो अभी देखिए लगा के और निकाल लिए हैं, फिर बीच में इसको लगा के अभी रख दिए। अब इसको पहले जो वो हैंडल के लिए ये रखे थे, इसमें इस तरह से यहाँ पे पहले इसमें सिलाई चला लेंगे। अब बस इसको उल्टा साइड से फोल्ड करके और बराबर से मिला के और तीन साइड से सिलाई चला लेंगे। तो देखिए पूरी सिलाई इसमें हो गई है। अब इसको पहले सीधा कर लेते हैं। तो बहुत ही सुंदर organiser बन के तैयार हुआ है। और देखिए इसमें अभी सामान रख के भी आपको दिखा रहे हैं। देखिए इस तरह से आप अलग अलग लिपस्टिक हो, नेल पॉलिश हो, जो पॉकेट बनाए हैं छोटे छोटे उसमें रख सकते हैं। देखिए जो बड़े बड़े पॉकेट थे उसमें दो दो नेल पॉलिश आ गया है और छोटे छोटे वाले में एक एक करके, और बीच में कोई भी क्रीम हो, क्लचर, कुछ भी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और देखने में भी अच्छा लग रहा है और बहुत ही काम का है। देखिए इसमें हैंडल भी है, कहीं भी आप ले जा रहे हैं ना तो एक जगह इस तरह से करके रख लें।
उम्मीद करती हूँ आपको ये आइडिया पसंद आया होगा। तो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा।
तो देखिए देखने में कितना सुंदर भी लग रहा है, जैसे खोलो ना तो बहुत ही सुंदर लग रहा है। और बनाना तो आप देखिए ही बहुत ही आसान है। नेक्स्ट आइडिया के लिए जो जीन्स का ऊपर का कट किए थे उसका यूज़ करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले तो जहाँ से जुड़ा हुआ है वहाँ से कट कर लेंगे और उसके बाद इसको उल्टा कर लिए हैं और उसके बाद सीधी सिलाई चला लेंगे। और जो पॉकेट हैं वो सब भी यूज़ हो जाएंगे। तो देखिए सीधी सिलाई चलाने के बाद अब दोनों साइड में 2x2 का कॉर्नर कट कर लेंगे। अब ये जो कॉर्नर कट किए हैं इसे कॉर्नर से कॉर्नर इस तरह से मिलाते हुए इस पे सिलाई चलाएंगे और बस organiser बन के तैयार हो गया। तो इसमें कुछ ज़्यादा करना भी नहीं था और जो भी इसका मोटा था ना वो भी देखने में भी सुंदर हो जाएगा और झटपट बन के तैयार हो गया। और सीधा करने के बाद इसमें देखिए कपड़े रख के आपको दिखा रहे हैं। इसमें आप बच्चों के सॉक्स रखें या अंडरगारमेंट्स रखें, कुछ भी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और देखिए सारे पॉकेट भी इसमें यूज़ हो गए और जो आगे बटन और चेन लगा था सब कुछ मतलब उसी से हम बना लिए और कितना आसान इसको बनाना था।
नेक्स्ट आइडिया के लिए पुराने पैंट का यूज़ किए हैं। तो सबसे पहले दोनों साइड का कट करके और दोनों को आपस में जोड़ के एक बड़ा टुकड़ा तैयार कर लिए हैं। और उसके बाद उससे एक एक इंच छोटा प्लास्टिक की बोरी ले लिए चारों तरफ से और पहले दो साइड से इसमें सिलाई किए हैं। तो अब हमारे पास ये एक टुकड़ा तैयार हो गया है। अब इसका नाप देख लीजिए, 24 इंच इसकी लंबाई है, 25 इंच, सॉरी 24 बोल रहे हैं, 25 इंच इसकी लंबाई है और 22 इंच इसकी चौड़ाई है। तो जो भी तिरछा एक्स्ट्रा था ना वो कट कर लिए हैं। तो अब ये टुकड़ा हमारे पास हो गया है। अब इसको उल्टा साइड में इस तरह से करके डबल फोल्ड करेंगे, जिधर ऊपर की तरफ सिलाई चलाए हैं तो इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद बेस के लिए नीचे से कट करेंगे। तो मैं जिधर से खुला साइड है ना उधर से 4.5 इंच ले रही हूँ। वैसे 4 बाई 4 का कॉर्नर कट करना है, लेकिन एक मतलब इसके साइड से सिलाई अभी नहीं हुई है तो आधी इंच की सिलाई हो जाएगी, इसलिए आधी इंच एक्स्ट्रा जिधर सिलाई करना है उधर रखेंगे। तो अभी देखिए निशान लगा लिए हैं। अब ये दोनों कॉर्नर पे कट कर लेंगे पकड़ के, और दोनों पे देखिए इधर से भी और इधर से भी इस पे सिलाई चलाएंगे। अब इसके बाद देखिए इस तरह से सिलाई चलाने के बाद कॉर्नर से कॉर्नर को पकड़ेंगे इस तरह से और उस पे सिलाई चलाएंगे। तो इसी तरह से दूसरे वाले कॉर्नर पे भी इस तरह से देखिए कॉर्नर से कॉर्नर मिला के इस तरह से इस पे भी सिलाई। अभी इसमें आप चाहते हैं तो हैंडल लगाएं, नहीं चाहते तो नहीं लगाएं। मैं हैंडल लगाई हूँ ताकि जैसे अलमारी में आप रख दिए या कहीं भी एक पे करके रख दिए ना तो हैंडल रहती है तो बाहर निकालने में आसानी रहता है। इस तरह से एक इधर सिलाई चलाएंगे और एक थोड़ा सा लूज करके इसको इधर की तरफ सिलाई चलाएंगे। अब इसमें आपको कपड़े रख के दिखा रही हूँ। ठंडी के समय में तो चाहे जितने भी हमारे पास इस तरह के हो ना कम ही पड़ जाते हैं, इतने ज़्यादा कपड़े निकल जाते हैं। तो अभी देखिए उलन कपड़े आपको रख के दिखा रही हूँ, ढेर सारे कपड़े इसमें एक साथ रखा जाएंगे। तो देखिए, तो चाहे तो आप इस तरह से रखें, देखिए इसको कहीं भी उठाना भी आसान है, या फिर आप चाहे तो इस तरह से रखें। मुझे इस तरह से रखना ज़्यादा पसंद आता है क्योंकि इस तरह से रहता है ना, अगर बच्चों को भी निकालना है तो दिखता रहता है कि कौन सा मतलब किधर है, और उस तरह से रहता है कि एक पे एक करके रखा जाता है ना तो फिर दिखता नहीं है, और हम बड़ों का भी रहता है, याद भी नहीं आता कौन से कपड़े हम कहाँ रखे हैं।
तो उम्मीद करती हूँ आपको ये आइडिया भी पसंद आया होगा। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरह से अगर आप चाहें तो ये सिलाई मशीन का भी कवर बना सकते हैं। सबका अलग-अलग कट कर लीजिए जितने साइज़ का है, ऊपर से जैसे है और साइड साइड से कट करके और सिंपल सा सिलाई कर लीजिए। तो इसी तरह से चाहें तो आप सिलाई मशीन का भी कवर बना सकते हैं। देखिए मैं इस तरह से बनाई हूँ
और बहुत ही एक बराबर शेप का आप चाहें तो लंच बॉक्स का कवर इस तरह से बना सकते हैं, या फिर ये मैं बड़े साइज़ का मेरे पास सूटकेस है उसका भी मैं कवर, क्योंकि इस तरह के सूटकेस हम अब बाहर नहीं ले जा पाते, काफ़ी बड़ा साइज़ का हो जाता है, तो इस तरह से आप कवर बना के रख सकते हैं। तो आज के सारे ही आइडिया आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आइडिया पसंद आया होगा तो लाइक, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।